गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आपको पाठ ग्यारह एकादशा पाठ यानी पाठ ग्यारह सुभाषित रत्नानि यानी अच्छी वाणी पढ़ाने जा रहे हैं। तो देखिए बच्चों, ध्यान से सुनिए। सर्वे भवन्तु सुखिनः यानी सभी लोग सुखी रहें। सर्वे सन्तु निरामया यानी सभी लोग निरोग रहें। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, सबका कल्याण हो। कश्चित दुख भाग भवेत्, कभी किसी को कोई दुख न हो, यानी सभी लोग सुखी रहें, सभी लोग निरोग रहें, सभी को सभी का कल्याण हो, कभी किसी को कोई दुख ना हो। दूसरा देखिए, न कश्चित् जानाति किं कस्य श्वः भविष्यति, यानी यह कोई नहीं जानता कि कल क्या होने वाला है। अतः स्व कर करणीयानि कुर्या कुर्याद देव बुद्धिमान, यानी बुद्धिमान लोग जो होते हैं आज का काम आज ही कर डालते हैं, आज का काम कभी कल पर नहीं छोड़ते हैं। यानी हमेशा आज का काल हमें, आज का कार्य हमें आज ही कर लेना चाहिए, आज का कल कल पर नहीं छोड़ना चाहिए। यानी कल क्या होने वाला है यह कोई नहीं जानता है, तो हमेशा हमें आज का कार्य आज ही खत्म कर लेना चाहिए। दूसरा देखिए बच्चों, परोपकाराय वहन्ति नद्या, परोपकाराय फलन्ति वृक्षा, परोपकाराय दुहन्ति गावः, परोपकाराय शरीर में तत्। यानी यह नदियाँ जो है परोपकार के लिए बहती हैं, फल भी वृक्ष परोपकार के लिए देते हैं और गाय भी दुहती हैं, यानी गाय को भी हम दूध दुहते हैं वो भी परोपकार के लिए, और यह शरीर भी परोपकार के लिए ही है। यानी हमेशा नदियाँ परोपकार के लिए बहती हैं और परोपकार के लिए वृक्ष में फल भी लगते हैं और परोपकार के लिए ही गाय दुही जाती हैं और परोपकार के लिए भी यह शरीर है, यानी ये शरीर भी हमारा सिर्फ परोपकार करने के लिए है। चौथा देखिए, काका कृष्णा पिका कृष्णा को भेद पिपका काकियो प्राप्ते बसंत काले वै काका काका पिका पिका, यानी कौआ भी काला होता है और कोयल भी काली होती है, लेकिन इनका भेद जब बसंत ऋतु आती है तब खुलता है। जब कोयल कूकती है तब पता चलता है कि कौन कोयल है और कौन कौआ है। तो बच्चों कौआ काला है और कोयल भी काली। फिर से सुन लीजिए, फिर तो कौआ और कोयल में क्या भेद है, ये तो बसंत ऋतु आने पर ही हमें पता चलता है जब कोयल कूकती है। तो इस तरह कौआ कौआ रहता है और कोयल कोयल रहती है। यानी रंग रूप से कुछ नहीं होता, उनके आचार विचार से पता चलता है कि कौन क्या है। जैसे कौआ भी काली होती है और कोयल भी, लेकिन जब वो कूकती है तब पता चलता है कि कौन कोयल है और कौन कौआ है। तो बच्चों, ये श्लोक आप लिखकर अच्छे से लर्न कर लीजिएगा और लर्न करके लिखकर फिर मुझे भेजिएगा। धन्यवाद। ये आपका होमवर्क है।